जय मसीह की मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, त्रिएक परमेश्वर की महिमा हो। ईस्टर के पहले ऐसे बहुत सारे मीम्स बनाए जाते हैं, बहुत सारे फॉरवर्ड्स किए जाते हैं, आपने फेसबुक पोस्ट भी देखे होंगे जहाँ पे ये दावा किया जाता है कि ईस्टर एक बुत परस्त त्यौहार है और ईस्टर में जो खरगोश होता है या ईस्टर एग होते हैं, ये किसी बुत परस्त परंपरा से कॉपी किया गया है। या फिर आपने सुना होगा जो ऐसे कल्ट्स है या जो पंथ है, जैसे जेहोवाज विटनेस, माता परमेश्वर, ये भी साबित करने की कोशिश करते हैं कि ईस्टर एक बुत परस्त त्यौहार था। और फिर ये शुरुआत तो इसी से करते हैं, लेकिन फिर इनका अंत ट्रिनिटी पे आता है। वो पहले पहले शुरुआत बुत परस्त त्यौहार से करते हैं, ये कह के कि ईस्टर बुत परस्त त्यौहार है। फिर आखिर में उनका मेन टॉपिक होता है ट्रिनिटी। वो कहते हैं कि ट्रिनिटी भी सही नहीं है, ट्रिनिटी भी बुत परस्त है, ये भी किसी से कॉपी किया है, जो परमेश्वर की जो त्रिएकता है ये भी गलत है। खैर इस पे तो दूसरे वीडियो में हम देखेंगे। लेकिन ये जो पंथ है, ये जो कल्ट है, ये जो ऐसा रास्ता अपनाते हैं, ये क्यों अपनाते हैं इसे हम समझ सकते हैं, क्योंकि वो लोगों को भरमाना चाहते हैं। लेकिन जो क्रिश्चियन हैं, जो मसीही हैं, वो ये रास्ता क्यों अपना रहे हैं, वो इस तरीके का आर्ग्यूमेंट क्यों कर रहे हैं? कुछ ऐसे क्रिश्चियन या मसीही हैं, वो ऐसा विश्वास करते हैं कि जो ईस्टर है ये एक बुत परस्त त्यौहार था और ईस्टर को मनाने से आप एक बुत परस्त देवी देवताओं जो थे उनकी आप आराधना कर रहे हो। ये लोगों का सोच होता है। जो अगर सच है, अगर ये बात सच है तो ये बहुत ही गंभीर बात है और इसका आपके और मेरे उद्धार से लेना देना है। लेकिन इस वीडियो में हम सच्चाई को देखेंगे। हम देखेंगे कि ईस्टर का मूल कहाँ से आया, ओरिजिन्स ऑफ ईस्टर कहाँ से आया, ओरिजिन्स ऑफ ईस्टर क्या है, क्या ईस्टर बुत परस्त है या नहीं। और मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूँगा कि आप अंत तक इस वीडियो को देखिए, क्योंकि अगर आपने अंत तक देखा तो ही आप जज कर पाएंगे या न्याय कर पाएंगे कि मैं जो कह रहा हूँ सच है या नहीं, मैं जो कह रहा हूँ मतलब मैं करेक्ट कह रहा हूँ, रॉन्ग कह रहा हूँ, ये आप सिर्फ पूरा वीडियो देखने के बाद ही जान पाएंगे। क्योंकि हम जब बाइबल में भी पढ़ते हैं, John 7:24, do not जज अकॉर्डिंग टू अपीयरेंस बट जज विथ राइचियस जजमेंट। यूहन्ना 7:24, बातें जैसी दिखती हैं उसी आधार पर उनका न्याय मत करो, बल्कि जो वास्तव में उचित है उसी के आधार पर न्याय करो। तो वचन भी यही कहता है कि जैसा चीज़ें दिखती है वैसा न्याय मत करो, जो उचित है, जो वास्तव में उचित है उसके हिसाब से न्याय करो। तो मैं आपसे निवेदन करूंगा कि इस वीडियो को अंत तक देखिए, उसके बाद आप न्याय कर सकते हैं।
अभी जो इस वीडियो का इंट्रोडक्शन या परिचय हो चुका है, अभी हम मेन मुद्दे पे जाते हैं, मेन टॉपिक पे जाते हैं। सबसे पहला दावा जो किया जाता है वो ये है कि ये जो नाम ईस्टर है, ये नाम ही बुतपरस्त है। ईस्टर में जो होता है वो तो बात अलग है, ये नाम ईस्टर ये ही बुतपरस्त है, ऐसा पहला दावा किया जाता है। फिर कहा जाता है कि ये जो नाम है ईस्टर, ये किसी बुतपरस्त देवी का नाम था, जैसे इश्तार, जो बेबीलोनियन या असीरियन गॉडेस ऑफ फर्टिलिटी थी, मतलब बेबीलोन या असीरिया की उर्वरता या प्रजनन की देवी थी, और गॉडेस ऑफ सेक्स थी, मतलब यौन क्रिया या कामुकता की देवी थी, ऐसा दावा किया जाता है। तो लोग कहते हैं कि अगर आप ईस्टर मना रहे हो तो आप अनजाने में ये इश्तार की पूजा कर रहे हो या उसकी आराधना कर रहे हो, जो एक उर्वरता या प्रजनन की देवी थी, ये दावा किया जाता है। और फिर ये कह के वो लोग कहते हैं कि देखा, ये हंड्रेड परसेंट प्रूफ है, ये हंड्रेड परसेंट सबूत है कि Easter Pagan है, ईस्टर बुत परस्त है। लेकिन जब हम कभी कभी ऐसी बातें जब सुनते हैं, हम शॉक हो जाते हैं। लेकिन शॉक होने के जगह पे हमारा पहला सवाल ये होना चाहिए कि आपने ये कहाँ से ढूंढ के लाया, इसका स्रोत क्या है, इसका सोर्स क्या है। आपका पहला सवाल ये होना चाहिए। मोस्ट ऑफ द केसेस, ज़्यादा से ज़्यादा केसेस में लोगों ने ये किसी आर्टिकल में पढ़ा है, इंटरनेट आर्टिकल में। जब आप उस आर्टिकल में जाओगे, उस आर्टिकल का आप जब सोर्सेज देखोगे, स्रोत देखोगे, तो कुछ वेग इन्फॉर्मेशन मिलेगा, आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा। तो ऐसी चीज़ों में पहले हमें डरना नहीं है। फिर कहा जाता है कि ये जो छुट्टी थी ये ओरिजिनली इसे बुतपरस्त तो इसे कहते हैं, लेकिन हमें ये देखना है कि ईस्टर आया कहाँ से। तो जो जर्मेनिक लैंग्वेजेस हैं, मतलब ऐसी कुछ भाषाएं हैं जिनको जर्मेनिक लैंग्वेजेस का टाइटल दिया गया है। जिन देशों में ये जर्मेनिक लैंग्वेजेस, जर्मेनिक भाषाएं बोली जाती थी, उन देशों में रेजरेक्शन संडे या पुनरुत्थान के दिन को ईस्टर कहा जाता था। लेकिन जो ओरिजिनल कलीसिया है, जो पहली सदी की जो कलीसिया है, पहली सदी की नहीं, जो अर्ली चर्च फादर्स हैं और जो पहली मिलेनियम, पहले हज़ार सालों की जो कलीसिया थी, उसके बाद की कलीसिया थी, वो समय में इसे पुनरुत्थान के दिन को पाशा कहा जाता था, P A S C H A. इस, इसे पाशा इसीलिए कहा जाता था क्योंकि जो पासओवर का जो सेलिब्रेशन, पासओवर का जो त्यौहार है या जो फसह का जो त्यौहार है, उसी त्यौहार के आसपास के समय में ये पुनरुत्थान का दिन आता है या रेजरेक्शन संडे का दिन आता है। इसीलिए क्योंकि पुनरुत्थान का दिन या जो रेजरेक्शन संडे का जो दिन है ये फसह के त्यौहार के आसपास के समय में आता है, इसीलिए ये उसे पाशा का नाम दिया गया था।
और ये जो त्यौहार का जो नाम है, जो पाशा जो नाम है, जो लैटिन या ग्रीक जो भाषाएं हैं, उन भाषाओं से जो आई हुई जो भाषाएं हैं, लैटिन और ग्रीक भाषा में से जो नई भाषा निकल के आई है, वो भाषा बोलने वाले लोग ने इसे पाशा का नाम दिया था, इस त्यौहार को पाशा का नाम दिया था। तो इश्तार जो एक भगवान का नाम इसे दिया है, जो इश्तार कहते हैं, जो मिडल ईस्ट की देवी होने का दावा किया जाता है, उसको लेके फिर ईस्टर से उसे जोड़ना, क्योंकि सेम साउंड होता है ईस्टर और इस्तार, ईस्टर और ईस्टर ऑलमोस्ट सेम साउंड होता है, इसीलिए कहना कि इन दोनों का ओरिजिन सेम है और एक दूसरे का कॉपी है, ये एक लॉजिकल फैलेसी है। इसे एसोसिएशन फैलेसी कहते हैं। और ऐसा कोई सबूत है ही नहीं जिससे ये साबित किया जाता है कि ये जो वर्ड है, जो शब्द है ईस्टर, ये इस्तार से आया है, ऐसा कोई सबूत नहीं है। लेकिन आप फिर भी कह सकते हैं कि नहीं, ईस्टर और इस्तार सेम जैसे साउंड होता है, सिमिलर साउंड होता है, तो मतलब कि वो एक दूसरे से कॉपी किया गया है या ईस्टर को इस्तार से कॉपी किया गया है, आप ऐसा कह सकते हो। लेकिन अगर आप ऐसा कर रहे हो या ऐसा कह रहे हो तो आप अनजाने में आप बाइबल की निंदा कर रहे हो, आप बाइबल को कंडेम कर रहे हो। कैसे? अभी कुछ बाइबल विरोधी हैं, वो सेम लॉजिक, सेम तर्क को इस्तेमाल करते, करते हैं और कहते हैं कि आपके बाइबल में जो एस्टर जो किताब है वो भी कॉपी की गई है। क्यों? क्योंकि जो एस्टर है वो इस्तार जैसा सुनाई देता है और एस्टर की किताब में जो मोर्डेकाय है या मोर्दके हैं वो मार्दुक की तरह सुनाई देता है, इसीलिए एस्तर का किताब इस्तार की कहानी से चुराया गया है, ऐसा वो कहते हैं। जो, अ, इस्तार जो है वो बेबीलोनियन माइथोलॉजी की कहानी थी, मतलब बेबीलोन की पौराणिक कथा थी, उसमें से चुरा के, अ, पुराने नियम में एस्तर का किताब लिखा गया है, लोग ऐसे कहते हैं। लेकिन अगर आपने इस्तार और मार्दुक की जो पौराणिक कथा है उसे अगर आपने पढ़ा और फिर आपने बाइबल का जो एस्तर का किताब है उसे पढ़ा, तो आप समझ जाएंगे कि इसमें कुछ कनेक्शन नहीं है और कुछ कॉपी नहीं किया गया है, ये सिर्फ एक लॉजिकल फैलेसी है। इसीलिए सिर्फ कुछ नाम अगर सेम साउंड हो, सिमिलर साउंड हो या समान उसका आपको सुनाई दे, तो इसका मतलब ये नहीं कि एक दूसरे से कॉपी किया गया है। और एक उदाहरण है कि जो पतरस का और एक नाम है जो हम बाइबल में देखते हैं वो है सेफास। तो लोग कहते हैं कि सेराफिस नाम का एक भगवान था और सेफास और सेराफिस ऑलमोस्ट सिमिलर साउंड होता है, तो ये भी कॉपी किया गया है। क्या ये सच है? दूसरे कोई लोग कहते हैं कि दिवाली में भी तो अली है और रमज़ान में भी तो राम है, तो क्या इसका मतलब ये होता है कि दिवाली मुस्लिम लोगों का त्यौहार है और जो रमज़ान है वो हिंदू लोगों का त्यौहार है? क्या आप इस बात को मानेंगे? ये लॉजिकल फैलेसी है। सेम चीज़ हम यहाँ पे भी देखते हैं। तो जो ईस्टर शब्द है वो इस्तार से कॉपी नहीं किया गया है।
और एक लोग एक चीज़ कहते हैं कि ओस्तारा, ओस्तारा नाम की एक जर्मेनिक स्प्रिंग गॉडेस थी, मतलब ओस्तारा नाम की एक जर्मेनिक वसंत की देवी थी। लोग कहते हैं कि ईस्टर वहां से कॉपी किया गया है। लेकिन इसका प्रॉब्लम यह है कि ये जो दावा किया जाता है कि ओस्तारा से ईस्टर कॉपी किया गया है, इसका सिर्फ हमें एक सोर्स मिलता है या एक ही स्रोत है, वो हमें मिलता है सेंट बीड की राइटिंग में, उनके लेखन में। ये सातवीं सदी के एक हिस्टोरियन थे सेंट बीड, उनके लेखन में हमें इसका बात हमें मिलता है कि शायद इस चीज़ से कॉपी किया हो, लेकिन हमें ऐसा कोई सबूत मिला नहीं है इस एक लेखन के अलावा, इस एक राइटिंग के अलावा और एक हमें कोई सबूत मिला नहीं है कि ऐसी ओस्तारा नाम की एक देवी भी थी, ऐसी ओस्तारा नाम की देवी का आ, क्या बोलते हैं इतिहास में वो वो थी, ऐसा कुछ सबूत भी अभी तक मिला नहीं है। जो और ये जो नाम है ओस्तारा, ये किसी भी और एंशिएंट राइटिंग या प्राचीन लेखन में इसे मिला नहीं है। हम हमें इस देवी का कुछ श्राइन्स मतलब धार्मिक स्थल भी मिला नहीं है आर्कियोलॉजी के थ्रू, ना इसकी कोई वेदी मिली है, कोई ऑल्टर भी नहीं मिला इस देवी का। तो कोई भी श्योर नहीं है एक्चुअली कि ईस्टर ये नाम आया कहाँ से, लेकिन कोई लोग अनुमान लगाते हैं जैसे कि ये जो ईस्टर जो है, ये त्यौहार है, ये ओस्टारोमनाथ इस्टोरोमनाथ के महीने में आता था। मतलब जो ओल्ड इंग्लिश कैलेंडर है, जो पुराना अंग्रेजी कैलेंडर है, उसमें जो चौथा महीना था, उस चौथा महीने का नाम था ओस्तारोमनाथ। और इस महीने में रेजरेक्शन संडे या पुनरुत्थान का दिन आता है। तो इसीलिए लोगों ने देखा कि रेजरेक्शन संडे के ओस्तारोमनाथ के महीने में आता है, जो पुनरुत्थान का दिन है वो ओस्तारोमनाथ के महीने में आता है, लोगों ने ये देखा, तो इसीलिए इसे ओस्तारोमनाथ सेलिब्रेशन नाम देना शुरू कर दिया लोगों ने। और उसके बाद इसको और शॉर्ट किया और इसको ओस्तारोमनाथ के जगह पे ईस्टर मंथ या ईस्टर सेलिब्रेशन का कहा जाने लगा। ये इसका एक आ, लोग अंदाज लगाते हैं। लेकिन अगर हमने ये भी कहा कि नहीं, ऐसी ओस्टारा नाम की एक स्प्रिंग गॉडेस थी, ऐसी कोई देवी थी जिनका नाम ईस्टर से मिलता जुलता है, तो पाशा जो ओरिजिनल नाम था ईस्टर के लिए, पाशा प्लस पेगनिज्म, बुत परस्ती का कोई नाम का मतलब ये नहीं होता है। Pascha plus paganism does not equal Easter. Pascha और पेगनिज्म को जोड़ के ईस्टर शब्द नहीं निकलता, इसका कुछ सेंस नहीं बनता है।
दूसरा जो चीज़ जिससे लोग बहुत ही डरे हुए हैं वो है ईस्टर रैबिट। वो कहते हैं कि ये तो श्योरली हंड्रेड परसेंट ये एक बुत परस्त सिंबल या बुत परस्त प्रतीक है। लोग कहते हैं कि ये जो बनी रैबिट्स है, ये जो खरगोश है, ये एक प्रजनन क्षमता का प्रतीक के रूप में दुनिया भर में इसे माना जाता था। कुछ लोग ऐसा दावा करते हैं। लेकिन अगर ये सच भी है, अगर सच में खरगोश को प्रजनन क्षमता का प्रतीक के रूप में ऐसे पूजाओं में इस्तेमाल अगर किया जाता था, अगर ये सच भी है, तो इसका मतलब ये नहीं कि ईस्टर उस चीज़ से लिया गया है, क्योंकि ईस्टर पे कुछ और ही चीज़ मनाया जाता है, कुछ बुतपरस्त त्यौहार नहीं मनाया जाता। तो ये जो ईस्टर बनी या जो ईस्टर जो खरगोश है, इसका सबसे पहला जो मेंशन है, सबसे पहला जो इसका लिखित सबूत जो हम देखते हैं वो है 1572 में, 1572 में। लेकिन जो पेगनिज्म, जो बुत परस्ती थी, वो यूरोप में 1000 एडी के समय ख़त्म हो चुकी थी। मतलब यीशु मसीह के हज़ार साल बाद 1000 एडी में बुत परस्ती ख़त्म हो चुकी थी यूरोप में। और जो सबसे पहला ईस्टर बनी या जो ईस्टर खरगोश का जो लिखित प्रूफ है वो 1572, 1572 में है। और 1572 में भी ईस्टर बनी नहीं था, तभी ईस्टर हेयर था, which is not the same animal as a rabbit. मतलब रैबिट जैसे दिखता है लेकिन हेयर और रैबिट अलग है, उनका जीने का तरीका अलग है, हेयर का जीने का तरीका अलग है, रैबिट का जीने का तरीका अलग है। भले वो सेम दिखते हैं, वो सेम नहीं है। तो शुरुआत में इसे ईस्टर हेयर कहा गया था, लेकिन अभी ईस्टर बनी कहते हैं, ईस्टर खरगोश कहते हैं। तो ये जो आइडिया जो थी कि ये ईस्टर बनी पेगन है, ये ईस्टर बनी जो है वो वो बुत परिस्थिति से कॉपी की गई है, ये सबसे पहले ये आइडिया आई थी उन्नीसवीं सदी में। जेकब ग्रिम, इन्होंने 19वीं सदी में एक किताब लिखी थी। उन्होंने ऐसा दावा किया था कि ये बुत परस्ती से कॉपी किया गया है, लेकिन वो भी श्योर नहीं थे, वो अंदाज लगा रहे थे कि शायद वहाँ से कॉपी किया गया होगा। और ये जो रूमर, ये जो अफवाह है, उस समय फैल गई थी। 19वीं सदी में ये अफवाह फैल गई थी कि ईस्टर बनी या ईस्टर खरगोश बुत परस्ती से कॉपी किया गया है। और ये बात देखिए कि जो 19वीं सदी की अफवाह लोग अभी भी इस सदी में भी फैला रहे हैं। इससे पता चलता है कि लोग कुछ चीज़ को बिना रिसर्च किए, बिना थोड़ा सोचे, कुछ किसी भी चीज़ को सच मान लेते हैं। तो ऐसा कोई सबूत नहीं है कि कोई पेगन फर्टिलिटी सिंबल है ईस्टर बनी या किसी प्रजनन क्षमता का प्रतीक है, और कोई भी ईस्टर बनी को इससे जोड़ नहीं सकता, बुत परस्ती से जोड़ नहीं सकता, क्योंकि 500 साल का गैप है जैसे हमने देखा।
फिर इसके बाद लोग ईस्टर एग्स की बात करते हैं। वो कहते हैं कि नहीं, ये तो हंड्रेड परसेंट प्रूफ है, आप कुछ भी कहो मैं विश्वास नहीं करूंगा, मैं तो मानता हूं कि ईस्टर एग्स ये बुतपरस्त त्योहारों में इस्तेमाल किया गया था। इसका जवाब हाँ है, ये बुतपरस्त त्यौहार में अंडे जो एग्स हैं इसे इस्तेमाल किया गया था। लेकिन ऐसे बहुत सारे बुतपरस्त त्यौहार है जिसमें मीट मतलब मांस, फिर क्रॉप्स जो फसल है, अंडे, ये सब इस्तेमाल किए गए थे। ये क्यों इस्तेमाल किए गए थे? क्योंकि ये नॉर्मली जो लोग इंसान जो खाना खाता है ये वो खाना है, और बुतपरस्त त्योहारों में या जो बुतपरस्त जो रिचुअल्स हैं, इन अन-, ये जो अनुष्ठान है, इन अनुष्ठानों में जो देवी देवता है उन्हें खाना चढ़ाया गया था। तो जैसे उधर मांस चढ़ाया गया है, उधर अंडा चढ़ाया गया है, उधर फसल चढ़ा, चढ़ाया गया है, क्या आप बाकी के चीज़ें भी खाना छोड़ दोगे या कहोगे वो भी पेगन है? नहीं ना। तो वैसे ही ये जो ईस्टर एग्स हैं, ये ईस्टर एग्स की जो प्रथा थी ये कहाँ से शुरू हुई है, लोग इसमें भी अभी डिबेट करते हैं। कोई कहते हैं कि ये सेल्टिक ड्रुइड्स जो है वहाँ शुरू हुआ था, कोई कहता है बेबीलोन में शुरू हुआ, कोई कहता है पर्शिया, कोई कहता है इजिप्ट, कोई कहता है जापान, कोई कहता है साउथ अफ्रीका। ज़रा सोचिए, आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि ये एक, अ, पेगन रिचुअल है, ये जो ईस्टर एग है ये एक बुतपरस्त त्यौहार है से में इस्तेमाल किया गया है, वो तो श्योर है, लेकिन आप कहते हो कि ये वहाँ से कॉपी किया गया है। आपको पता नहीं कि इस ईस्टर एग्स की शुरुआत कौन से देश में हुई है, वो ही नहीं पता, और फिर आपको हंड्रेड परसेंट पता है कि ईस्टर एग्स इस्तेमाल करने से हम उस बुतपरस्त त्यौहार को मान रहे हैं, हम उस देवी देवता को मान रहे हैं। ज़रा इस बात को भी ज़रा सोचिए। कुछ लोग तो ये हद तक चले जाते हैं, वो कहते हैं कि पर्शिया में ऐसे कोई क्रिश्चियंस थे, वो अंडों को उबाल के उसे लाल कलर देते थे। लाल कलर क्यों देते थे आप समझ गए होंगे, वो उसे कहते कि यीशु मसीह का लहू है इसीलिए लाल कलर देते थे। लेकिन इसका भी कोई सबूत नहीं है कि ऐसा सच में किया जाता था। लेकिन तानिया गुलेविच नाम की एक स्कॉलर है, उन्होंने अपनी किताब encyclopedia of Easter carnival and Lent, ये किताब के पेज एक सौ चार, वन ज़ीरो फोर में वो कहती हैं कि ईस्टर एग का सबसे पहला जो रेफरेंस या सबसे पहला जो, अ, लिखित, अ, लिखित सबूत है वो आप ट्वेल्व नाइन्टी में देखते हो, बारह सौ नब्बे में देखते हो। बारह सौ नब्बे में क्या हुआ था, जो किंग एडवर्ड है वो चार सौ पचास ऐसे अंडे लेते हैं और उसे उबालते हैं, फिर उसे ऐसा, अ, गोल्डन लीव्स और ऐसे सब चीज़ों से उसे डेकोरेट करते हैं और फिर अपने परिवार में जो सदस्य है उन्हें देते हैं। और ये हुआ था ईस्टर संडे में, पुनरुत्थान के दिन पे। लेकिन किंग एडवर्ड ने ये परंपरा, इस ट्रेडिशन को शुरुआत नहीं की थी, क्योंकि उसी समय में पोलैंड और जर्मनी में भी ईस्टर एग्स की परंपरा थी।
तो सबसे जो अधिक संभावना है या जो मोस्ट लाइकली इस ट्रेडिशन, इस परंपरा का जो मूल है या जैसे स्टार्ट हुआ है, लोग अनुमान लगाते हैं कि ये लेंट में स्टार्ट हुआ है। अभी जो मेडिवल यूरोप है या जो मध्ययुगीन यूरोप है, मध्ययुगीन यूरोप में लेंट का जो समय था, लेंट के समय में लोग 40 दिन के लिए मांस नहीं खाते थे, डेयरी का कोई प्रोडक्ट जैसे दूध वगैरह ये नहीं पीते थे और एग्स नहीं खाते थे 40 दिनों के लिए। और जो लेंट जब ख़त्म होने का समय आता था तो जो पीजेंट्स या जो पेजेंट्स जो किसान थे वो लोग अंडों को कलेक्ट करते थे, क्योंकि उनकी जो खेती होती थी उनके पास चिकन्स होता था। तो जब चिकन्स अंडे छोड़ते थे वो उस अंडे को कलेक्ट करते थे, उसको बॉईल करते थे लेंट के अंत के समय और उसको रखते थे ताकि जब ख़त्म हो जाए तो वो खा सके। क्योंकि उस समय में डेयरी जो दूध के पदार्थ थे और जो मांस था ये बहुत ही एक्सपेंसिव या महंगा था। तो जो लोग थोड़े गरीब थे वो लोग इस त्यौहार को मनाने के लिए वो अंडे खाते थे। तो इसीलिए शायद ये एक हॉलीडे ट्रीट या हॉलीडे को मनाने का तरीका था। और जैसे समय बढ़ता गया, लोग जब अंडे को उबालते थे वो उसे पेंट भी करते थे और फिर कोई अंडे को छुपा देते थे किधर और बच्चों को कहते थे कि जाके इसे ढूंढो। तो ये धीरे धीरे परंपराएं परंपराएं या ट्रेडिशंस ऐड होने लगी। तो यहाँ पे भी हम किसी पेगनिज्म या बुत परस्ती का हम सबूत नहीं देखते। हम ये नहीं कह रहे कि किसी बुत परस्त ने खरगोश को या अंडे को या ऐसे कुछ चीज़ों को इस्तेमाल किया है अपने रिचुअल्स में, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो अभी जो मॉडर्न लोग हैं जो ये ईस्टर बनी, ईस्टर एग्स को इस्तेमाल करते हैं, इससे कुछ साबित नहीं होता कि वो लोग भी उस पेगन ट्रेडिशन या उस बुत परस्त त्यौहार को मान रहे हैं, उसको फॉलो कर रहे हैं। सिर्फ इसीलिए कि किसी बुत परस्त ने या किसी पेगन ने अंडे को पेंट किया और हम भी एक अंडे को लेके पेंट करते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि हम सेम चीज़ कर रहे हैं। अभी उदाहरण के लिए बाइबल से उदाहरण देता हूं। प्रकाशित वाक्य पाँच पाँच में यीशु मसीह को lion of the tribe of Judah कहा है, यहूदा के वंश का सिंह कहा है। लेकिन एंशिएंट इजिप्ट, जो प्राचीन इजिप्ट है, वहां पे जो लायन है, जो सिंह है, वो एक युद्ध का देवता था और उनका नाम है माहेस। तो ज़रा सोचिए, जो प्राचीन इजिप्ट में युद्ध का देवता था उन्हें लायन का उपाधि दिया है और रेवलेशन फाइव फाइव प्रकाशित वाक्य पाँच पाँच में यीशु मसीह को सिंह कहा है। तो क्या इसका मतलब यह है कि हम यीशु मसीह को उस माहेस से कंपेयर कर रहे हैं या कह रहे हैं कि यीशु मसीह उस माहेस से कॉपी किया गया है? सेम तरीके का लॉजिक है। और एक चीज़ है कि क्रिश्चियंस जो लॉर्ड सपर है उसमें वाइन यीशु मसीह इस्तेमाल करते हैं, लेकिन डायोनाइसिस जो है ये एक बुतपरस्त देवता थे, तो डायोनाइसिस की जो पूजा होती थी उसमें भी वाइन का इस्तेमाल किया जाता था। और फिर बाद में यीशु मसीह ने वाइन का इस्तेमाल लॉर्ड सपर प्रभु भोज में करना शुरू किया। तो क्या इसका मतलब यह है कि हम प्रभु भोज भी लेना बंद कर दें?
तो आखिर में अगर हमें बाद में भविष्य में जाके अगर हमें कुछ आर्कियोलॉजिकल प्रूफ मिलता है या पुरातत्व प्रूफ मिलता है कि नहीं, क्रिश्चियंस ने किसी बुत परस्त त्यौहार से ही कॉपी करके ये खरगोश, ये अंडे, ये सब चीज़ों को मसीहत में लाया है, अगर ये सच भी है तो क्या इसका मतलब ये है कि हम उन बुत परस्त भगवानों की आराधना कर रहे हैं? नहीं। अगर किसी ने कुछ बुत परस्ती से कुछ सिंबल्स या किसी चीज़ को जो सेफ है उसको लेके एक सेफ ट्रेडिशन बनाया है, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम उस भगवान को ऑनर कर रहे हैं। क्योंकि हमने प्रकाशित वाक्य पाँच पाँच में देखा कि वहाँ पे भी एक बाहर के शब्द को, एक पेगन शब्द को, जो लायन जो शब्द है, जो एक पेगन भगवान के लिए लिया था, उसे यीशु मसीह को दिया है, तो इसका मतलब ये नहीं वो कॉपी किया है। और प्रभु भोज के वक्त क्योंकि वाइन एक पेगन भगवान डायनाइसिस के लिए इस्तेमाल किया गया था, इसका मतलब ये नहीं कि प्रभु भोज में भी वो पेगन है। वही तरीके का लॉजिक इधर हम देखते हैं और हम देखते हैं कि ईस्टर में कुछ पेगन नहीं है, ना ईस्टर का नाम पेगन है, ना ईस्टर बनी पेगन है, ना ईस्टर एग्स पेगन है। लेकिन फिर भी कुछ ऐसे पंथ या कल्ट्स हैं वो कहते हैं कि बाइबल में तो लिखा ही नहीं है कि ईस्टर मानना चाहिए, तो आप क्यों मानते हो? ऐसे लोगों को आपने बोलना चाहिए कि बाइबल में तो ये भी नहीं लिखा है कि टीवी देखो, यूट्यूब वीडियोस देखो, गाड़ी चलाओ, कार चलाओ, ये सब नहीं लिखा है तो आप क्यों करते हो? ये एक लॉजिकल फैलेसी है जिसे आर्ग्यूमेंट फ्रॉम साइलेंस कहते हैं। लेकिन आप फिर भी पूछ सकते हो कि बाइबल में सभी जो, जो फेस्टिवल्स है, जो त्यौहार है, वो परमेश्वर ने दी है और लोग उसे ही फॉलो करते थे, उसे ही मानते थे। ये बात भी सही नहीं होगी, क्योंकि अगर आप जॉन टेन ट्वेंटी टू पढ़ते हैं, यूहन्ना दस बाईस पढ़ते हैं, वहाँ पे फीस्ट ऑफ डेडिकेशन मतलब समर्पण या स्थापन पर्व की बात हो रही है। यीशु मसीह सुलेमान के टेम्पल में जाते हैं इस फीस्ट ऑफ डेडिकेशन के समय, और इस फीस्ट ऑफ डेडिकेशन का वो हिस्सा बनते हैं, वो पार्ट बनते हैं। तो ये जो फीस्ट ऑफ डेडिकेशन है ये क्या है? ये पुराने नियम में कहाँ पे इसका जिक्र किया गया है? लेकिन अगर आपने पुराना नियम पढ़ा है, अगर आपने ओल्ड टेस्टमेंट पढ़ा है, आपको ये फीस्ट ऑफ डेडिकेशन कहीं नहीं मिलेगा। तो ये कहाँ से आया? ये feast of dedication first Maccabees chapter four में है। That is पहला मैकेबीज फोर में। उसमें आपको और अगर स्पेसिफिक कोटेशन चाहिए वो है first Maccabees four verses fifty two to fifty nine. वहाँ पे आप देखोगे कि जो जूडस मैकेबीज है उन्होंने एक त्यौहार की शुरुआत की जिसके लिए उन्हें परमेश्वर ने आज्ञा नहीं दी थी। जूडस मैकेबीज ने अपने खुद के इच्छा से एक त्यौहार की शुरुआत की थी और उस समय पे कोई प्रॉफिट नहीं थे, कोई नबी नहीं थे। उस समय पे परमेश्वर सपनों के द्वारा या विजन्स के द्वारा किसी से बात नहीं करते थे।
तो जूडस मैकीबिस ने परमेश्वर को महिमा देने के लिए एक फेस्टिवल या एक त्यौहार की शुरुआत की थी। और अगर ये गलत नहीं है, क्योंकि यीशु मसीह इस त्यौहार का हिस्सा बने थे यूहन्ना 10:22 में, जब यीशु मसीह इसे अपनाते हैं तो हमें पता चलता है कि किसी भी त्यौहार को एक साइड इशू माना गया था। यीशु मसीह भी एक त्यौहार को एक साइड इशू मानते हैं। इससे हमारे उद्धार का कुछ लेना देना नहीं है। इसके बारे में भी हम डिटेल में आगे देखेंगे। और एक जब आप बुक ऑफ एस्तर, जिसके बारे में हमने बात किया था, आप जब बुक ऑफ एस्तर पढ़ते हो पुराने नियम में, उसके चैप्टर नाइन में एक नया फेस्टिवल शुरू किया गया था, एक नया त्यौहार शुरू किया गया था। उसका नाम था फीस्ट ऑफ प्यूरिम या पूरिम का त्यौहार। ये जो त्यौहार था ये भी परमेश्वर ने शुरू नहीं किया था, ना उन्होंने शुरू करने की आज्ञा दी थी, लेकिन जो यहूदी थे उन्होंने परमेश्वर को महिमा देने के लिए ये फेस्टिवल शुरू किया था। कुछ स्कॉलर्स कहते हैं कि यूहन्ना पाँच एक, जॉन फाइव वन में ये त्यौहार जो है, जॉन फाइव वन में यीशु मसीह एक त्यौहार में जाने का लिखा है उधर यूहन्ना पाँच एक में। कुछ स्कॉलर्स कहते हैं कि ये पासओवर या फसह का त्यौहार था, लेकिन कुछ स्कॉलर जैसे आप मेयर्स न्यू टेस्टामेंट कमेंट्री पढ़ सकते हो बाइबल हब डॉट कॉम में, वो कहते हैं कि नहीं, ये प्यूरिम का त्यौहार था और यीशु मसीह प्यूरिम के त्यौहार का हिस्सा बने थे। अब ये क्यों ऐसा कहते हैं मेयर्स न्यू टेस्टामेंट कमेंट्री में ये ऐसा क्यों दावा कहते हैं, उसका रीज़न उन्होंने दिया है, आप पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर यूहन्ना पाँच एक में वो प्यूरिम का त्यौहार नहीं भी था, कुछ और भी त्यौहार था, यीशु मसीह ने अपनी ज़िंदगी में कोई भी त्यौहार की बात नहीं की, किसी त्यौहार का खंडन नहीं किया, ना उन्होंने फीस्ट ऑफ डेडिकेशन का खंडन किया, ना उन्होंने प्यूरिम का खंडन किया, ना यीशु मसीह के चेलों ने किधर कोई त्यौहार का खंडन किया। तो क्या ईस्टर बुत परस्त है? इसका सिंपल जवाब है नहीं, ईस्टर बुत परस्त नहीं है। हम जब ईस्टर या रेजरेक्शन संडे या इस पुनरुत्थान के दिन को मनाते हैं, हम इस संसार में घटी सबसे महत्वपूर्ण चीज़ को मनाते हैं। हम यीशु मसीह के पुनरुत्थान को मनाते हैं, उस खूबसूरत चीज़ को मनाते हैं। तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि हमें भी ईस्टर एग्स लाना चाहिए, हमें भी ईस्टर बनी लाना चाहिए या ये सब चीज़ें करनी चाहिए? तो ये करना ज़रूरी नहीं है और नहीं भी करना चाहिए, क्योंकि मैं भी इस ट्रेडिशन परंपरा को फॉलो नहीं करता हूँ। मतलब ये नहीं है कि अगर आपको ईस्टर मनाना है आपको एग्स ही लाना है, आपको ये, ये बनी ही आपके घर में लाना है, क्योंकि इस दिन पे अभी ऐसा हो चुका है कि लोग ये ईस्टर एग्स को, ईस्टर बनी को ही ज़्यादा ध्यान देते हैं और यीशु मसीह के जो बलिदान है उससे थोड़ा नज़र हट गया है।
तो इसीलिए मैं पर्सनली इसको लाने में इतना इंटरेस्ट नहीं लेता हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं कुछ मीठा नहीं खा लूँगा उस दिन पे, लेकिन मैं इस चीज़ को पर्सनली इंटरेस्ट नहीं लेता हूँ। लेकिन आपके घर में अगर बच्चे हैं, उनके साथ आप कुछ गेम्स खेलना चाहते हैं ईस्टर एग्स के द्वारा, कुछ ऐसा गेम्स खेलना चाहते हैं, तो उसमें गलत नहीं है। लेकिन आपको उन बच्चों को समझाना है कि ये दिन ईस्टर एग्स का नहीं है, ये दिन आ, किसी और खिलौने का नहीं है, ये दिन यीशु मसीह का है। यीशु मसीह के वजह से हम इस दिन को मना रहे हैं। ये भी आपको आपके बच्चों को क्लियर करना बहुत ज़रूरी है, वरना उनके दिमाग में गलत कुछ धारणा आ सकती है। लेकिन आप कहोगे कि मुझे करना ही नहीं, मुझे ईस्टर एग भी नहीं लाना है, बनी भी नहीं लाना है, उसमें भी कोई गलत बात नहीं है। दूसरी बात, क्या हम सभी को ईस्टर मनाना अनिवार्य है? इसका जवाब भी नहीं है, क्योंकि जब आप दूसरा कोलोशियंस में पढ़ते हैं, कोलोशियंस की किताब में दूसरा चैप्टर वर्स 16 और 17, कोलोशियंस 2 16 और 17 जब पढ़ते हैं, वहाँ ये लिखा है, इसीलिए खाने पीने या पर्व या नए चांद या सबात के विषय में तुम्हारा कोई फैसला ना करे, क्योंकि ये सब आने वाली बातों की छाया है, पर मूल वस्तुएं मसीह की हैं। तो जब आप बाइबल हब में भी जब जाओगे, शायद मेरा इस वचन को लेके इंटरप्रिटेशन सही नहीं हो सकता है, तो आप खुद बाइबल हब में जाइए, वहाँ पे कमेंट्रीज पढ़िए, वहाँ पे भी यही कहेंगे कि पर्व के मामले में आपका कोई न्याय नहीं कर सकता, वो आपकी इच्छा है। इसके बाद रोमन्स 14:5, रोमियो 14:5 में भी लिखा है, कोई तो एक दिन को दूसरे से बढ़कर मानता है और कोई सब दिनों को एक समान मानता है, हर एक अपने ही मन में निश्चय कर ले। तो यहाँ पे लिखा है कि अपने मन में आप निश्चय कर लो, आपको एक दिन को बड़ा मानना है या आपको एक दिन को नहीं मानना है, मतलब आपको एक त्यौहार मनाना है या आपको एक त्यौहार नहीं मनाना है, इसका निश्चय आप खुद ही आपके मन में कर लीजिए, क्योंकि ये एक बुनियादी मुद्दा नहीं है मसीहत का, हम इससे हमारा उद्धार का कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन अब इन दोनों वचनों के आधार पर हमें यह पता चलता है कि अगर कोई मसीही भाई बहन ये त्यौहार को मना रहे हैं तो आपको और मुझे कोई हक नहीं बनता ये कहने के लिए कि ये बुतपरस्त त्यौहार है, ये बुतपरस्त त्यौहार को मना रहे हैं और इस दिन पे ये किसी बुतपरस्त बुतपरस्त देवी देवताओं को मान रहे हैं। ये कहने का किसी को हक नहीं है, क्योंकि जैसे हमने पहले देखा, वापस से देखते हैं यूहन्ना 7:24, जो वास्तव में उचित है उसी के आधार पर न्याय करो। तो जो उचित है उसी के आधार पर आपको न्याय करना है, वरना वचन के खिलाफ जा रहे हैं। लेकिन कोई लोग ऐसे होलियर देन दाउ एटीट्यूड दिखाना चाहते हैं, वो तो दिखाना चाहते हैं कि मैं तो बहुत ही पवित्र हूँ इसलिए मैं ये सब चीज़ें नहीं करता।
और ये जो साइड इश्यूज है, जो बुनियादी मुद्दे नहीं हैं, इन चीज़ों पे झगड़ा करते हैं कि एक एक त्यौहार को मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए। मुझे लगता है इस चीज़ पे झगड़ा करना एक वेस्ट ऑफ एनर्जी है और फजूल की बात है। और ये करने से आप शैतान को जीत जीतने दे रहे हो, क्योंकि आप जो चीज़ बुनियादी नहीं है उस चीज़ पे लड़ रहे हो। और जो बुनियादी मुद्दे हैं, जो ट्रिनिटी है, जो त्रिएकता है, जो यीशु मसीह की दैविकता है, जब इस पे सवाल उठाए जाते हैं तभी कोई कुछ नहीं कहता, तभी आप शांत बैठते हो। बुनियादी मुद्दे को छोड़ के इन चीज़ों पे आप झगड़ रहे हो। तो आपको ये पर्व मनाना है या नहीं आपकी इच्छा है, क्योंकि फिर से हम देखते हैं फर्स्ट कोरिंथियंस 10:31 में, Therefore whether you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. पहला कोरिन्थियों 10:31, इसलिए तुम चाहे खाओ चाहे पियो चाहे जो कुछ करो, सब कुछ परमेश्वर की महिमा के लिए करो। तो अगर कोई एक त्यौहार मना रहा है, क्रिसमस ईस्टर मना रहा है, वो परमेश्वर की महिमा के लिए ही मना रहा है। अगर कोई क्रिसमस ईस्टर ऐसा कोई त्यौहार नहीं मना रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि वो परमेश्वर को महिमा नहीं दे रहा है। ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो मैं आशा करता हूं कि आप इस चीज़ को समझे होंगे कि Easter Pagan नहीं है, ये बुनियादी मुद्दा नहीं है, ये साइड इशू है, इस पे लड़ना बंद कर दीजिए। बुनियादी मुद्दे को सीखिए, जो बुनियादी मुद्दे हैं, त्रिएकता, यीशु मसीह की दैविकता, ये चीज़ों को अच्छे से सीखिए, इसका अध्ययन कीजिए, ये बुनियादी मुद्दा है, इसके लिए लड़िए। तो धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। और एडवांस में मैं आपको हैप्पी ईस्टर या हैप्पी रेजरेक्शन डे या फिर आपको यीशु मसीह के पुनरुत्थान के दिन की बहुत बहुत बधाई देता हूँ। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। God bless, take care, see you soon.